शेख अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख हमारा सवाल ये था कि हमारे एक हमारे एक मामू थे जिनकी शादी नहीं हुई और वो कलाला थे, उनके एक भाई भी जिंदा थे। तो उन्होंने क्या करा, उनके भाई ये कहते हैं कि हमारे जो भाई मर गए हैं उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी हमारे एक लड़के के नाम, हमारे लड़के को हिबा कर दी है। क्या भाई की मौजूदगी में एक कलाला जो है वो उसकी प्रॉपर्टी उसके भतीजे को मिल सकती है?
ये हमारे भाई हैं जो सवाल कर रहे हैं कि उनके मामू कलाला हैं और उन्होंने अपनी जायदाद अपने भाई की मौजूदगी में अपने Bhai ke Bete Ke Naam कर दी है, तो क्या ये दुरुस्त है? यानी भाई की मौजूदगी में एक शख्स अपने Bhai ke Bete Ke Naam अपनी जायदाद करे, क्या ये दुरुस्त है कि नहीं? तो असल सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपके सामने वाज़ेह कर दूं कि इन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कलाला। कलाला किसको कहते हैं? इन्होंने कहा है कि उनके मामू गैर शादीशुदा थे इसलिए वह कलाला थे। तो यहाँ पे मैं वाज़ेह कर दूँ कि अगर एक शख्स गैर शादीशुदा हो, उसकी शादी ना हुई हो, तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो कलाला हो, क्योंकि कलाला किसको कहते हैं? देखिए, कलाला के बहुत सारे मानी हैं फ़राइज़ की इस्तिलाह में, लेकिन जो मशहूर माना है कलाला का वो ये, एक आदमी फ़ौत हो गया, उसकी औलाद नहीं है, उसका बेटा बेटा नहीं है और ना ही उसका बाप है, मन लैसा लहू वलदुन वला वालिदुन, तो ऐसी मैयत को कलाला कहते हैं। तो आप पहले कंफर्म कर लें कि आप अपने मामू को जो कलाला कह रहे हैं, क्या मसला सिर्फ यही है कि उनकी शादी नहीं हुई थी, कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके बाप बाहयात हों? अगर ऐसा होगा तो आप उनको कलाला नहीं कह सकते, ये चीज़ आप कंफर्म कर लीजिए। लेकिन चलिए हम ये मान कर चलते हैं कि आप कलाला का मफहूम जानते होंगे इंशाअल्लाह, और आपके केस में आपके मामू की शादी भी नहीं हुई थी और उनके अब्बा भी बाहयात नहीं होंगे। अगर ये सूरत है तो अब आपका सवाल देखते हैं। आप सवाल ये कर रहे हैं कि इन्होंने अपनी जायदाद अपने Bhai ke Bete Ke Naam कर दी है, तो ये ठीक है या गलत है? आप कहना चाहते हैं कि भाई मौजूद है तो दूर जाकर उसको जायदाद कैसे दे दिया। यहाँ पर एक और चीज़ आपके लिए वाज़ेह होनी चाहिए कि ये जो मसला है ये असल में विरासत का मसला नहीं है, बल्कि ये हिबा का मसला है। विरासत का मसला कब होता है कि एक आदमी फ़ौत हो गया और अपनी जायदाद छोड़ गया, अब उस जायदाद को कैसे बांटना है, इसको विरासत का मसला कहते हैं। या एक आदमी ने अपनी ज़िंदगी में वसीयत कर दिया है कि मरने के बाद उसका माल किसको दिया जाए, तो इसको भी विरासत का मसला कह सकते हैं कि उसकी विरासत में जो वसीयत का मसला है उसको कैसे हल किया जाए। लेकिन आप सवाल में जो कह रहे हैं उससे ज़ाहिर ये होता है कि आपके मामू ने अपनी हयात में अपनी जायदाद अपने Bhai ke Bete Ke Naam कर दी, तो इस सवाल की रोशनी में ये मसला विरासत का नहीं बनता है, बल्कि ये हिबा का मसला बनता है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हिबा किया है। अब सवाल ये बनेगा कि क्या कोई शख्स अपनी हयात में अपना माल अपने भाई के बजाय अपने Bhai ke Bete यानी भतीजे को हिबा कर सकता है कि नहीं? तो नाज़रीन, जहाँ तक हिबा की बात है तो एक आदमी किसी को भी अपना माल हिबा कर सकता है अपनी हयात। आप ये सवाल कर रहे हैं कि भाई की मौजूदगी में भतीजे को हिबा कर सकता कि नहीं? भाई भतीजा तो जाने दीजिए, अपनी हयात में एक शख्स अपना माल अपने भाई के होते हुए, भतीजे के होते हुए, किसी के भी होते हुए पड़ोसी को दे सकता, कोई मसला नहीं। तो एक शख्स जिंदा है, वो अपना माल किसी को देना चाहता है तो इसमें कोई मसला ही नहीं, वो किसी भी शख्स को अपना माल दे सकता है, वो जिंदा है, बाहयात है, वो किसी को देना चाहे तो इसमें कोई मसला नहीं। तो ये जो आप सवाल कर रहे हैं ये मसला हिबा से ताल्लुक़ रखता है और इसमें एतराज़ की कोई गुंजाइश ही नहीं है। भाई की मौजूदगी में वो दे सकता है, इसमें कोई मसला नहीं है, बल्कि वो भतीजे को भी ना दे के किसी पड़ोसी को, किसी तीसरे को भी देना चाहे तो भी आप एतराज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये हिबा का मसला है। और आपके जहन में जो ये बात आ रही है कि भाई जो करीबी रिश्तेदार है वो मौजूद है तो भतीजे को क्यों दे रहा है, ये मसला तब होता जब मसला विरासत का होता, यानी आपके मामू फौत हो गए होते और उनकी जायदाद छोड़ी हुई होती, अब उसको बांटने का मसला होता तो हम ये कहते कि जब भाई मौजूद है तो भतीजे को नहीं मिलेगा, यानी भाई भतीजे को महजूब कर देगा। तो इस केस में आपका इश्काल बिल्कुल दुरुस्त था कि विरासत जब बढ़ती है तो असबा में करीबी मुज़क्कर को मिलता है, तो आपके मामू का अगर इंतकाल हुआ है तो करीबी मुज़क्कर आसिब उनके भाई होंगे, ना कि उनके भतीजे, तो उनको मिलना चाहिए, भतीजे को नहीं मिलना चाहिए। लेकिन ये तब होगा जब विरासत का माल बटेगा तब। लेकिन आपके सवाल में मसला विरासत का नहीं है, हिबा का है। इसलिए अगर आपके मामू ने अपनी हयात ही में अपने भतीजे को हिबा कर दिया या किसी को भी हिबा कर दिया तो इस पे एतराज़ की गुंजाइश नहीं है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।